नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब हेल्दी और अच्छे होंगे। मैं Dr.Dushyant Chouhan, बोन एवं जॉइंट स्पेशलिस्ट दिल्ली से आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने आया हूँ। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूँगा hip pain के एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कारण के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और अधिकतर पेशेंट इसके हमारे ओपीडी में आते हैं। दोस्तों, जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई हुई थी अपने hip pain के बारे में, यानी कूल्हों में दर्द के क्या-क्या कारण होते हैं, उस पर बहुत लोगों के कमेंट्स आए हुए थे और काफ़ी लोग के समस्या थी और बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया हुआ था कि आप AVN पे एक वीडियो बनाएं। AVN का मतलब होता है avascular necrosis of femoral head. दोस्तों, AVN की समस्या यानी आपके कूल्हों के गोले की घिस जाना या फिर उसका गल जाना एक बहुत ही आम समस्या है। तो आज का यह वीडियो इसी बारे में है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि AVN क्या होता है, इसके क्या-क्या कारण हैं, यानी इसके रिस्क फैक्टर क्या-क्या होते हैं, AVN की समस्या में मुख्य रूप से क्या-क्या दिक्कत आती है और इसमें क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और इसके क्या-क्या हमारे पास ट्रीटमेंट ऑप्शन अवेलेबल हैं। दोस्तों, इन्हीं सब के बारे में आज इस वीडियो में बात होगी, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। दोस्तों, मैंने hip pain के जो भी कारण बताए हुए थे उस पर सब पे एक एक वीडियो बन सकता है, जो मैं आपके रिक्वेस्ट पे आगे बनाऊंगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, AVN के बहुत सारे रिक्वेस्ट आए हुए थे कि AVN की समस्या के बारे में आप वीडियो बनाइए, तो मैंने यह वीडियो इसीलिए बनाया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन। दोस्तों, AVN यानी Avascular necrosis एक ऐसी समस्या है जिसमें आपकी कूल्हे की जो जॉइंट्स होती है, उसकी फीमर की जो गोले की हड्डी होती है, यानी जो फेमोरल हेड होता है, वह गल जाता है। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि जो आपका हिप का जॉइंट होता है बॉल एंड सॉकेट की तरह होता है। आपकी पेल्विस एक गड्ढा बनाती है और उस गड्ढे में आपका फीमर की जो हड्डी होती है उसका गोला फिट होता है। इसी गोले में बॉल एंड सॉकेट के मूवमेंट्स के कारण आपके हिप के बहुत सारे मूवमेंट बहुत ही स्मूथली होती है। न जाने दिन में कितनी सारी मूवमेंट आपके हिप में होती है और ये बहुत ही स्मूथली होती है, जस्ट because क्योंकि ये आपके बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स बहुत ही एफिशिएंटली काम करती है। दोस्तों, AVN यानी Avascular necrosis में आपकी जो ये गोली होती है ये हट गल जाती है, यानी घिस जाती है। ये क्यों गलती है दोस्तों? इस गोले की जो ब्लड सप्लाई होती है, यानी इसको जो भी खून का प्रवाह होता है वो बहुत ही पेक्यूलर होता है, यानी इसे बहुत सारे जगहों से इसको ब्लड की सप्लाई मिलती है, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं। यानी इसकी जो ब्लड सप्लाई होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। अगर कभी भी इस ब्लड सप्लाई में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है या इसकी ब्लड सप्लाई हैम्पर होती है, रुक जाती है, तो आपकी जो गोली होती है वो धीरे-धीरे नष्ट होने लगती है और धीरे-धीरे वो गलने लगती है। इसी को हम AVN कहते हैं, यानी जब उसमें ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती तो इसका गलना ही AVN कहलाता है।
दोस्तों, यदि मैं इसके कारण की बात करूं तो बहुत सारे जो AVN के कारण होते हैं वो इडियोपैथिक होने होते हैं, यानी उसका कोई कारण नहीं होता, वो बिना किसी कारण के ही उसमें ब्लड सप्लाई कम हो जाती है और कूल्हे की हड्डी गलने लगती है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण होता है ट्रॉमा। दोस्तों, जब भी आपका हिप का फ्रैक्चर होता है, जो भी आपका नेक और फीमर के फ्रैक्चर्स होते हैं या आपके फेमर के आसपास जो भी फ्रैक्चर होते हैं, उसमें भी कई बार फ्रैक्चर के फ्रैगमेंट जब इस ब्लड वेसल्स को हैम्पर करते हैं, यानी इसको रोक देते हैं, या फिर किसी भी अन्य कारण से जब सूजन आती है या उसमें जब भी प्रेशर बढ़ जाता है तो भी यहाँ पे ब्लड सप्लाई रुक जाती है और इस फीमोरल हेड का लॉस होने लगता है और जो बाद में AVN की तरह आती है। अगर मैं इसके तीसरे रिस्क फैक्टर की बात करूँ तो जिनमें बहुत ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है उनमें भी आपकी क्लॉटिंग हो जाती है ब्लड वेसल्स में और आपके फेमोरल हेड पे ब्लड सप्लाई नहीं हो पाता और AVN का ये भी एक कारण होता है। मोटापा भी एक इसका कारण होता है जिनमें हाई कोलेस्ट्रॉल होता है। दोस्तों, इसके अन्य कारणों की अगर मैं बात करूं तो सबसे इम्पॉर्टेंट है स्टेरॉइड का अधिक ज़्यादा यूज़ करना। जो लोग बाल, स्किन या किसी भी अन्य प्रकार के चमड़ी के रोग के लिए काफ़ी दिन तक, या फिर जो जिम्स में काम करने वाले होते हैं, जिम में जो आज के यूथ होते हैं वो अपनी बॉडी बढ़ाने के लिए बहुत सारे स्टेरॉइड का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, ये स्टेरॉइड का यूज़ भी एक AVN का बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। दोस्तों, हमारे ओपीडी में जो बहुत सारे पेशेंट, यंग पेशेंट आते हैं, उनके हिप में पेन का कारण, मुख्य कारण होता है AVN. अगर हम उन्हें पूछते हैं तो हमें ये हिस्ट्री ज़रूर मिलती है कि उन्होंने अपनी बॉडी बढ़ाने के लिए कभी न कभी बहुत ही लॉन्ग टर्म तक स्टेरॉइड का सेवन किया होता है। तो मैं अपने युवा साथियों से यही कहूँगा कि दोस्तों, बॉडी बढ़ाने के चक्कर में आप ऐसा ना हो कि प्रोटीन शेक में आपको कोई स्टेरॉइड मिला के दे रहा है और आपकी बॉडी तो बढ़ रही है बट दो से तीन साल में आपकी हिप यानी आपके कूल्हे की जो हड्डी है वो भी गल रही है। तो ये स्टेरॉइड का अधिकतर यूज़ भी इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। अन्य कारणों में यदि बात की जाए तो कुछ ब्लड वेसल्स के डिसऑर्डर होते हैं या फिर सिकल सेल एनीमिया वाले डिजीज़ होते हैं, इनमें भी AVN के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये तो हो गए कुछ इंपॉर्टेंट कारण होते हैं। यदि मैं आप मैं आपको ये बताऊं कि इसमें मुख्य रूप से क्या चेंजेस आते हैं तो आप देख सकते हो एक नॉर्मल आपका फेमोरल हेड है जो बिल्कुल स्मूथ और गोला है। दूसरा एक फेमोरल हेड जो दिख रहा है इसमें AVN आए हैं, इसमें आपको छोटे-छोटे वाइट चकत्ते दिख रहे हैं, यानी धीरे-धीरे हड्डी गलने लग गई है। बहुत ज़्यादा एडवांस स्थिति आने पे इसमें हड्डी धीरे-धीरे टूटने लगती है और गल के बिल्कुल ऐसे फ्रेगमेंटेड स्टेट में आ जाती है। आप ये हड्डी देख सकते हैं कैसे जो आपकी हिप की जॉइंट की गोलाई है वो बिल्कुल नष्ट हो चुकी है और ये धीरे-धीरे सपाट होने लगी है, यानी इसमें आर्थराइटिस वाली स्थिति भी उत्पन्न हो गई है। आपकी जो हिप के जॉइंट्स होते हैं उसका जो जॉइंट स्पेस होता है वो भी बिल्कुल ख़राब हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और वहाँ पे भी आर्थराइटिस डेवलप हो जाता है। साथ ही साथ कई बार अगर AVN की समस्या बहुत ज़्यादा होती है तो आपके हिप की जो फ्रैक्चर वो भी अचानक हो सकते हैं और बहुत तेज़ दर्द होता है। ये तो मैंने आपको बता दी कि आपके एक्सरे में क्या-क्या चेंज होते हैं और AVN आपको एक्सरे में कैसे दिखता है।
यदि दोस्तों मैं इसके मुख्य रूप से पेन की बात करूं तो मुख्य रूप से इसके जो मरीज आते हैं वो hip pain के साथ आते हैं, यानी आपके कूल्हों के आसपास दर्द होती है। ये दर्द आपके कई बार थाई तक भी जाता है और कई बार आपके जो ग्रोइन एरिया है यानी जननांगों के आसपास भी बहुत ज़्यादा पेन होता है। बहुत सारी मूवमेंट्स आपकी हिप की रेस्ट्रिक्ट हो जाती है, यानी वहाँ पे आपकी हिप की मूवमेंट नहीं हो पाती। साथ ही साथ आपको जो भी आपकी दिनचर्या के काम है, जैसे स्क्वाटिंग है, आलथी पालथी मार के बैठना, या फिर आ, जो भी आप बैठ के काम करते हैं, ये सब मूवमेंट भी आपकी कम हो जाती है और आपको समझ में आ जाता है कि आप पहले बहुत सारे मूवमेंट कर पाते थे बट अब वो नहीं कर पाते। तो भी ये भी एक AVN का महत्वपूर्ण क्लिनिकल फीचर होता है। यदि आप हड्डी को देख पाएंगे तो ये हड्डी कुछ इस प्रकार होती है, बिल्कुल ऐसे नष्ट हो जाती है, मतलब ऐसा लगता है किसी ने बीच से कोई बाइट ले लिया हो। ये AVN की हड्डी होती है। दोस्तों यदि मैं इसके ट्रीटमेंट ऑप्शन की बात करूं तो इसके ट्रीटमेंट ऑप्शन में बहुत सारे हमारे पास ट्रीटमेंट ऑप्शन है। सबसे पहले है कि इसके ट्रीटमेंट से पहले हमें इसका एक्सरे कराना होता है। एक्सरे में नॉर्मली AVN पता चल जाता है। कई बार जब AVN की समस्या एक्सरे में नहीं पता चलती तो एमआरआई यानी रंगीन फिल्म की की ज़रूरत पड़ती है। रंगीन फिल्म से आपके हेड की स्थिति पता चल जाती है और साथ ही साथ ये पता चल जाता है कि आपके हेड यानी आपके AVN की स्टेजिंग क्या है, यानी इसमें कौन सी ट्रीटमेंट होगा। इसके मुख्य ट्रीटमेंट की ऑप्शंस की बात करूं तो कई बार ये अगर स्टेज वन से टू तक हो तो सिंपल पेन किलर और कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज से भी इसे ठीक किया जा सकता है। दूसरी अगर मैं सर्जिकल ऑप्शंस की बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट है core core decompression. Core decompression में हम क्या करते हैं कि आपके हड्डी में छोटे छोटे छेद बना देते हैं, जिससे वहाँ का जो प्रेशर होता है वो कम हो जाता है और ब्लड सप्लाई फिर से वहाँ पे आ जाती है। इसके सबसे कारगर यदि मैं ट्रीटमेंट की बात करूँ तो ये होता है T H R, total hip replacement. इस ऑपरेशन में आपके जो गोले होती है उसे पूरी तरह हटा के एक नया गोला लगाया जाता है, साथ ही साथ आपके सॉकेट को भी बदला जाता है। अगर टी एच आर से पहले अगर किसी ट्रीटमेंट की अगर मैं बात करूं की बात करूं तो कई बार आपके AVN वाले जगह पे बोन ग्राफ्टिंग भी की जाती है, जिससे आपकी जो कूल्हे की हड्डी है उसमें एक ताकत आ सके और उसकी मजबूती बन सके। बट ये तो सब बहुत ही ऐसे ट्रीटमेंट ऑप्शन है जिनमें रिजल्ट्स के 50 परसेंट या 50 से ज़्यादा परसेंट ही चांस होते हैं। बट जो टी एच आर होता है, टोटल हिप रिप्लेसमेंट, ये इसका परमानेंट इलाज है। टोटल हिप रिप्लेसमेंट एक बहुत ही सेफ सर्जरी है और, और बहुत ही इसके जो रिजल्ट्स हैं बहुत ही अच्छे हैं। दोस्तों आजकल AVN के लिए एक नए ट्रीटमेंट ऑप्शंस भी आ गए हैं मार्केट में, जो अभी भी एक्सपेरिमेंटल फेज में है, यानी इस पर अभी भी रिसर्च चल रहा है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा AVN यानी आपके कूल्हों की हड्डी के गलने के संबंधित दी हुई जानकारी आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ दोस्तों आपको कोई भी हिप संबंधित कोई भी कमेंट कोई भी समस्या हो तो आप इसके बारे में मुझे पूछें, मैं इसका रिप्लाई करने का कोशिश करूँगा। साथ ही साथ आप किसी भी प्रकार की बोन, नसों एवं जॉइंट से संबंधित समस्या के लिए इस चैनल से जुड़े रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन दबा दें जिससे मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको सबसे पहले पहुँचे। तब तक के लिए दोस्तों stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।